आज मैं शेयर करने वाली हूँ काले चने की सब्ज़ी, जो एकदम देखने में मज़ेदार और खाने में एकदम स्वादिष्ट है। और वो भी इतनी आसान recipe है कि बहुत ही जल्दी से ये recipe एकदम आसान से बन जाती है दस मिनट में। तो इस काले चने की सब्ज़ी को आप किसी भी चीज़ के सावल, चावल के साथ, रोटी के साथ, पूरी के साथ, किसी भी चीज़ के साथ आप शेयर कर सकते हैं। तो चलिए आज इस recipe की शुरुआत करते हैं। तो hello friends and welcome back to my YouTube channel cooking with Kajal blog. तो अगर आप लोग मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो फिर चलते हैं recipe की ओर। तो काले चने की सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ चना को ओवरनाइट फूलने के लिए छोड़ दिए थे। ओवरनाइट फूलने के बाद उसको अच्छे से दो तीन पानी धोने के बाद उसको कुकर में सीटी लगा दी, आठ से दस सीटी लगने के लिए। तो हमारा वो आठ से दस सीटी उधर हमारा लग चुका था। तो अब हम चलते हैं अगला स्टेप पे। तो यहाँ मैं पैन में तेल गरम करके उसमें जीरा साबुत और तेज़पत्ता जब वो गरम हो जाए तो हम यहाँ प्याज डाल देते हैं। पारी सॉरी, प्याज हमारा यहाँ एकदम रफ कट किया हुआ है। तो वो देखिए प्याज को जब इस कलर पे आ जाए फ्राई करके, ये जब इस सुनहरा एकदम ये कलर पे जब हमारा प्याज का आ जाए, ब्राउन हो जाए इस कलर पे, तो इस तरह से। और इसमें तेल थोड़ा सा अधिक डालना है क्योंकि एकदम यहाँ मैं टेस्टी से स्पाइसी बनाने वाली हूँ काले चने की सब्ज़ी। तो ये देखिए हमारा प्याज एकदम लगभग यहाँ फ्राई हो चुका था एकदम। तब हम यहाँ ऐड करेंगे धनिया पाउडर। तो यहाँ मैं दो बड़े चम्मच से धनिया पाउडर ऐड करेंगे क्योंकि इससे जो ग्रेवी है हमारी बहुत ही थिकनेस और अच्छी बनती है मसाला की वजह से। और यहाँ मैं हल्दी पाउडर ऐड कर रहे हैं। दोनों मसाला को ऐड करके इसको अच्छे से मिला देते हैं चलाते हुए। और गैस का यहाँ फ्लेम कम रखना है ताकि हमारा जो मसाला है वो धीरे-धीरे एकदम पक जाए। तो अब मैं यहाँ डालती हूँ स्वाद के अनुसार नमक। तो यहाँ मैं नमक एक चम्मच डाली हूँ। अब इनको अच्छे से मिला देते हैं। तो ये देखिए एकदम हमारा अच्छे से जब इस स्टेप आ जाए हमारा, तब हम इसमें डालते हैं टमाटर का पेस्ट। तो मैं यहाँ दो टमाटर का पेस्ट मैं कच्चे सॉरी पके हुए टमाटर को एकदम लाल वाले टमाटर को कट करके और उसको मिक्सी में पीस लीजिए टुकड़ा में करके। बहुत ही आसानी से पीस जाती है। तो इसमें पेस्ट डालने से बहुत ही ज़्यादा इसमें अच्छी सी एकदम ग्रेवी एकदम देखिए प्यूरे देखने में कितना अच्छा भी लग रहा है। और ये एकदम जो चना का स्टाइल है ना, बहुत ही अच्छा तरीका का ये सब्जी का मैं आज आपको तरीका बता रही हूँ। तो इस तरीके से आप लोग भी बनाइएगा, बहुत ही अच्छा बनेगा ये सब्जी। तो यहाँ मैं टमाटर का जो पेस्ट था वो मिला दी, उसको अच्छे से चला के हुए। अब मैं यहाँ लास्ट में यहाँ ऐड कर रही हूँ ये है गरम मसाला। तो मैं यहाँ सारे खड़े गरम मसाला को यहाँ पीस ली थी एकदम मिक्सी में। तो यहाँ मैं बड़ी इलायची, छोटी इलायची, दालचीनी और गोल मिर्च, बस इतना चीज़ को पीस के यहाँ मैं ऐड कर दी। और लास्ट में मैं यहाँ ऐड कर रही हूँ ये कद्दूकस किया हुआ अदरक और हरी मिर्च। जो हरी मिर्च है वो आप लास्ट में डालें, जो उसका क्रंच है और देखने में जो उसका लुक है एकदम बना रहता है। तो सारे मसाले को अच्छे से मिला के ढक देते हैं और उसको पाँच मिनट के बाद कवर करके छोड़ देते हैं। तो फिर मिलते हैं पाँच मिनट के बाद। तो ये देखिए मैं यहाँ पाँच मिनट के बाद ढक्कन हटाई तो हमारी देखिए लगभग हमारा सेवेंटी फाइव परसेंट मसाला यहाँ पक चुका है एकदम। आधा देखिए तेल साइड से जब मसाला हमारा तेल छोड़ दे साइड से तो समझिए कि हमारा मसाला पक गया है। तो ये अभी पूरी तरह से नहीं पकी है। तब हम इसमें जब हमारी इस स्टेप पर हमारा ये मसाला पक जाए तो इसमें मैं ऐड करती हूँ कश्मीरी लाल मिर्च। ये मिर्च तीखी नहीं है बट इससे जो कलर है हमारा वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा एकदम रेस्टोरेंट और स्टाइल में जो सब्जी वगैरह में रहता है वही है। तो मैं यहाँ कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करके उसको मिला देते हैं अच्छे से। फिर उसके बाद जो लास्ट में ये मैं डाल रही हूँ वो है ये काले चने की चना मसाला। यहाँ मैं यहाँ पैकेट वाला चना मसाला है, ये ऑप्शनल है। इससे जो टेस्ट है ना चना के सब्जी का वो एकदम उभर के आता है। तो ये देखिए इसको पाँच मिनट के लिए ढक के फिर से हम इसको मसाला को पकने के लिए छोड़ दिए। और पाँच मिनट के बाद जब हम देखें तो ये देखिए कितना अच्छा सा एकदम सब्जी का कलर भी चेंज हुआ है और मसाला और तेल भी एकदम साइड से हमारा पूरा ग्रेवी एकदम बन के अच्छे से रेडी हो गया है। तो ये है परफेक्ट ग्रेवी की निशानी कि हमारा ग्रेवी एकदम अच्छी तरह से पक चुका है। और ये देखिए इसमें हरी हरी मिर्च जो दिख, जो दिख रही एकदम कितना क्रंची है, खाने में बहुत ही अच्छा लगे ऊपर से। तब हमारा मसाला लगभग पूरा हमारा हो चुका है। तब इस स्टेप पर मैं यहाँ ऐड करूँगी अपना वो चना। तो यहाँ मैं चने को ये देखिए अच्छे से उसको निकाल लेते हैं कुकर में और इसको डाल देते हैं। अब इसको अच्छे से मिला देते हैं। तो चना हमारा ये आठ से दस सीटी तक मैं इसको सीटी लगा चुकी थी। तो ये ऑलरेडी हमारा पका हुआ है, बस इसमें मिलाना है हमको मसाले में। मसाला भी हमारा पक रेडी हो चुका था पक के। अब इसको हम सबको अच्छे से मिला देते हैं और मिलाने के बाद पाँच मिनट के लिए ढक के हम इसको और छोड़ देते हैं ताकि जो हमारा मस, मसाला और ये चना है वो अच्छे से एक दूसरे में ऑब्जर्व हो जाए और इसकी जो मसाला की है जो सारा चना को ऑब्जर्व कर ले। तो हम पाँच मिनट के लिए ढक के छोड़ देते हैं इसको। तो फ्रेंड्स है ना ये recipe बहुत ही आसान ये recipe है, घर पे बहुत ही आसान से बन जाती है। तो हमारा मसाला लगभग यहाँ जब मिलाने के बाद एक मिनट के लिए तो हम उसमें अपने स्वाद के अनुसार आपको जैसे ग्रेवी चाहिए थिकनेस वैसे पानी ऐड करते हैं। तो यहाँ मैं एक कप पानी ऐड कर रही हूँ क्योंकि मैं ज़्यादा ग्रेवी वाली सब्ज़ी नहीं बना रही हूँ, यानी नॉर्मल मेरा रहेगा और ज़रूरत होगा तो मैं इसमें और ऐड कर दूँगी बाद में। तो यहाँ मैं पानी एक कप डाल के अब इसको अच्छे से मिला के और कवर करके पाँच मिनट के लिए ढक देते हैं। तो ये देखिए मैं यहाँ कवर कर देती हूँ और पाँच मिनट के लिए इसको मैं और ढक देती हूँ। तो अब हम देखते हैं पाँच मिनट के बाद।
तो ये देखिए पाँच मिनट के बाद कितना अच्छा सा कलर आया है और मसाला भी सारा हमारा एकदम साइड से देखिए तेल एकदम छोड़ चुका है और हम पानी डाल दिए। देखिए एकदम थिकनेस भी हमारी काफ़ी अच्छी है, जैसी हमको थिकनेस चाहिए वैसी एकदम सब्जी बन के रेडी हुई है। ये सब्जी मैं चावल के साथ, पूड़ी के साथ या रोटी के साथ किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकती हूँ। तो हमारा सब्जी बन के एकदम रेडी हो गया, एकदम स्वादिष्ट और टेस्टी सा। अब यहाँ लास्ट में मैं यहाँ धनिया के पत्ती से ऐड कर दी। इससे जो खुशबू है ना बहुत ही ज़्यादा, आहा, खुशबू बहुत अच्छी आ रही है सब्जी को। तो सच में देख के आ रहा है ना मुँह में पानी। तो चलिए हमारा परफेक्ट एकदम चने मस का सब्जी बन के रेडी हो गया। तब हम यहाँ प्लेटिंग कर लेते हैं। तो अब हम यहाँ सर्व कर लेते हैं एक छोटे से बर्तन में। तो ये देखिए हम सबको निकाल ली। इसमें जो हरी हरी मिर्च दिख रही है कितनी स्वादिष्ट लग रही है। तो आप इसमें हरी मिर्च को लास्ट में ही डालें, जो इसका क्रंच है वो बहुत ही अच्छा लगता है। तो हम यहाँ प्लेटिंग कर लेते हैं। ये देखिए इसको गार्निशिंग कर लेते हैं धनिया की पत्ती से और ये है स्लाइस किया हुआ प्याज। तो लग रहा है ना एकदम शानदार। तो ये खाने में भी टेस्टी है और बनाने में भी बहुत ही आसान है। तो आप लोग भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो मेरी इस ट्रिक को फॉलो करके आप लोग इस चने की सब्ज़ी को ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छी लगे तो फ्रेंड्स लाइक और शेयर ज़रूर से कीजिएगा और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई रेसिपी के, के साथ। तब तक के लिए bye friends and take care.